नमस्कार दोस्तों, Drug Today Medical Times के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक महत्वपूर्ण विषय brain tumour पर बात करने जा रहे हैं। इस video में हम brain tumour के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। brain tumour मस्तिष्क में कोशिकाओं का असामान्य रूप से बढ़ना होता है। brain tumour दो प्रकार के होते हैं, मलिग्नेंट और बनाइन। मलिग्नेंट यानी घातक ट्यूमर तेजी से बढ़ते हैं और मस्तिष्क के अन्य हिस्सों में फैल सकते हैं, जबकि बेनाइन यानी सौम्य ट्यूमर धीरे धीरे बढ़ते हैं और नहीं फैलते हैं। brain tumour बेहद डरावने हो सकते हैं। सिरदर्द खासकर सुबह के समय, जो बहुत तीव्र हो सकता है। मितली और उल्टी, जो बिना किसी स्पष्ट कारण के होता है। दृष्टि में बदलाव, जैसे धुंधला दिखना या डबल विजन, संतुलन में कमी और चलने में कठिनाई, इससे अचानक गिरने का खतरा बढ़ जाता है। स्मृति समस्याएं और सोचने में कठिनाई, जो व्यक्ति के रोजमर्रा के जीवन को बाधित कर सकता है। व्यवहार और व्यक्तित्व में परिवर्तन, जो आपको और आपके प्रियजनों को चौंका सकते हैं। brain tumour के कारण पूरी तरह से ज्ञात नहीं है, लेकिन कुछ संभावित कारण ये हो सकते हैं। जेनेटिक म्यूटेशंस, जो असामान्य दर से कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि की ओर ले जाता है। उच्च रेडिएशन एक्सपोजर, खास तौर से सर पर। पारिवारिक इतिहास, अगर आपके परिवार में किसी को brain tumour हो चुका है तो आपके लिए भी खतरा हो सकता है। brain tumour की पहचान कैसे की जाती है? brain tumour की पहचान करने के लिए डॉक्टर मरीज से कुछ टेस्ट करने को कह सकते हैं। मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, जो सर के अंदर की विस्तृत तस्वीर दिखाता है। सीटी स्कैन, जो सर के अंदर की तस्वीरें तुरंत देता है। बायोप्सी, जिसमें ट्यूमर के एक छोटे हिस्से को निकालकर लैब में जांच की जाती है। brain tumour से जुड़े कुछ आम मिथक हैं जो डर को और बढ़ा सकते हैं। सभी brain tumour जानलेवा होते हैं, यह सही नहीं है, क्योंकि कई brain tumour बेनाइन होते हैं। मोबाइल फोन का उपयोग brain tumour का कारण बनता है, वैज्ञानिक प्रमाणों से यह साबित नहीं हुआ है। brain tumour केवल बुजुर्गों को होता है, यह गलत है, क्योंकि यह किसी भी उम्र में हो सकता है। brain tumour मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। प्राथमिक ट्यूमर, जो सर के अंदर ब्रेन में अपने आप ही उत्पन्न होते हैं, इसमें ग्लियोमा, मेनिंजियोमा और पिट्यूटरी ट्यूमर शामिल हैं। सेकेंडरी ट्यूमर, यह शरीर के अन्य हिस्सों से मस्तिष्क में फैलता है, जैसे कि फेफड़े, ब्रेस्ट या किडनी का कैंसर मस्तिष्क में फैल सकता है। brain tumour के इलाज के बाद रोगी को निम्नलिखित सावधानियां बरतनी चाहिए। नियमित फॉलोअप विजिट्स के लिए डॉक्टर के पास जाना, स्वस्थ आहार का पालन करना जिसमें ताज़े फल, सब्जियां और प्रोटीन शामिल हों, हल्का व्यायाम करना जैसे कि योग या चलना, तनाव से बचना और आराम करना, पर्याप्त नींद लेना ताकि शरीर और मस्तिष्क को पुनः स्वस्थ होने का समय मिले, डॉक्टर द्वारा दी गई सभी सलाहों का पालन करना। दोस्तों, अगर आपको यह video जानकारीपूर्ण लगा तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको हमारे अगले video की नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।